नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 7 दिसंबर, दिन गुरुवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। ग्रामीण इलाकों से जिला मुख्यालय के लिए चलेंगी 3600 नई बसें। आज से शुरू हो रही शिक्षक भर्ती परीक्षा फेज दो, इन बातों का रखें विशेष ध्यान। सरकारी स्कूलों में फेल होने वाले बच्चों को मिलेगी दो महीने की विशेष कक्षा। बिहार सरकार ने कई अधिकारियों को दिया प्रमोशन तो कई को डिमोशन। टी ट्वेंटी रैंकिंग में चमके भारतीय प्लेयर्स। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। RITES में apprenticeship के दो पदों पर भर्ती होने का मौका। Rail India technical and economic services यानी कि RITES के द्वारा अप्रेंटिस के दो पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वो ऑफिशियल वेबसाइट RITES.com पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 20 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए 60 प्रतिशत अंकों के साथ सिविल, इलेक्ट्रिकल, सिग्नल और टेलीकॉम, मैकेनिकल, केमिकल, मेटलर्जी में इंजीनियरिंग डिग्री या बीए, बीबीए और बीकॉम की डिग्री होनी चाहिए। वहीं डिप्लोमा अप्रेंटिस के लिए 60 प्रतिशत अंकों के साथ सिविल, इलेक्ट्रिकल, सिग्नल और टेलीकॉम, मैकेनिकल, केमिकल, मेटलर्जी में इंजीनियरिंग और डिप्लोमा होल्डर आवेदन कर सकते हैं। वहीं ट्रेड अप्रेंटिस के लिए 60 प्रतिशत अंकों के साथ civil, electrician, mechanic, welder, fitter, turner, plumber, CAD operator, draughtsman में आईटीआई होल्डर आवेदन कर सकते हैं। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। ग्रामीण इलाकों से जिला मुख्यालय के लिए चलेंगी छत्तीस सौ नई बसें। राज्य के ग्रामीण इलाकों से अब जिला मुख्यालय तक पहुंचना आसान होने वाला है। बता दें कि बिहार सरकार के परिवहन विभाग के द्वारा जिला मुख्यालयों को प्रखंडों से जोड़ने के लिए इन रूटों पर छत्तीस सौ नई बसों के परिचालन का निर्णय लिया गया है। इसके तहत पहले चरण की शुरुआत कर दी गई है, जो कि सत्ताईस दिसंबर तक चलेगी और छह जनवरी दो हज़ार चौबीस को इससे जुड़ा अंतिम सूची प्रकाशित किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि योजना के तहत जिला मुख्यालय के प्रखंडों को छोड़कर शेष चार सौ छियानवे प्रखंडों में इस योजना का लाभ दिया जाएगा। इस बारे में परिवहन विभाग के सचिव संजय कुमार अग्रवाल के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि मुख्यमंत्री प्रखंड परिवहन योजना के तहत लगभग छत्तीस सौ लाभुकों को बस खरीद पर अनुदान का लाभ मिलेगा। प्रति बसों की खरीद पर लाभुकों को पाँच पाँच लाख रुपए का अनुदान मिलेगा। इससे परिवहन नेटवर्क को तो मजबूत होगा ही, लोगों को रोजगार का अवसर भी मिलेगा। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे Maya Sarovar के बारे में। Maya Sarovar बोधगया में स्थित है। करीब पाँच एकड़ क्षेत्रफल में फैला ये पार्क पर्यटकों के लिए हर दिन खुला रहता है और यहाँ मनोरंजन के ढेरों संसाधन उपलब्ध हैं। पार्क में मौजूद विभिन्न तरह की वनस्पतियां इसकी खूबसूरती को और भी मनमोहक बनाती है।
इस पार्क के तालाब में आप नौका विहार के साथ साथ मछली पकड़ने का भी लुत्फ उठा सकते हैं। यहाँ प्रतिदिन संध्या के समय भगवान बुद्ध के ऊपर आधारित प्रकाश एवं ध्वनि कार्यक्रम का आयोजन पानी के फव्वारे द्वारा बनाई गई जल स्क्रीन पर किया जाता है। यह कार्यक्रम लेजर शो के नाम से मशहूर है। पार्क प्रशासन द्वारा विभिन्न अवसरों पर तरह तरह के सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। अपने दिन को आनंदमय बनाने के लिए आप यहाँ दोस्तों और मित्रों के साथ समय व्यतीत कर सकते हैं। बिहटा में लगी ब्रिटानिया फूड प्रोसेसिंग यूनिट का CM Nitish इस दिन करेंगे उद्घाटन। आगामी 12 दिसंबर को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बिहार की राजधानी patna के बिहटा के सिकंदरपुर औद्योगिक क्षेत्र में ब्रिटानिया की फूड प्रोसेसिंग यूनिट का उद्घाटन किया जाएगा। बता दें कि इस बात की जानकारी बिहार सरकार के उद्योग विभाग के अपर मुख्य सचिव संदीप पौंड्रिक के द्वारा दी गई है। उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री 12 दिसंबर को बिहटा के सिकंदरपुर में प्लग एंड प्ले शेड का भी उद्घाटन करेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ब्रिटानिया की फूड प्रोसेसिंग यूनिट का निर्माण 250 करोड़ रुपए से अधिक की लागत में किया गया है। वहीं इस फैक्ट्री की बिस्कुट लग बनाने की कुल क्षमता 7000 टन प्रति वर्ष होगी। इस फैक्ट्री की मदद से राज्य के 1000 लोगों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार मिलेगा। उन्होंने बताया कि बिहटा में ब्रिटानिया कंपनी के द्वारा 240 करोड़ रुपए का निवेश किया जा रहा है। आज से शुरू हो रही शिक्षक भर्ती परीक्षा फेज दो, इन बातों का रखे विशेष ध्यान। आज यानी कि 7 दिसंबर से शिक्षक भर्ती परीक्षा फेज दो के परीक्षा की शुरुआत हो रही है। ऐसे में वो अभ्यर्थी जो इस परीक्षा में शामिल हो रहे हैं, उन्हें कुछ बातों का ध्यान रखना अति आवश्यक है। बता दें कि अभ्यर्थियों के ओएमआर सीट पर उनका रोल नंबर अंकित होगा और उन्हें सिर्फ गोले को भरना है, अन्य कहीं भी किसी तरह की निशान नहीं लगाएं। अभ्यर्थी अपने सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के अनुसार ही प्रश्नों को हल करेंगे। परीक्षा केंद्र पर अभ्यर्थियों के लिए प्रवेश ढाई घंटा पहले से ही शुरू हो जाएगा और एक घंटा पहले प्रवेश बंद कर दिया जाएगा। किसी प्रकार की कोई गड़बड़ी न हो इसको लेकर गेट पर बायोमेट्रिक और फेस डिटेक्शन सभी कर लिए जाएंगे। परीक्षा केंद्र पर अभ्यर्थियों के गहन जांच के साथ ई एडमिट कार्ड और आधार कार्ड से मिलान करने के बाद ई एडमिट कार्ड के बार कोड की स्कैनिंग की जाएगी। इसके बाद फोटोग्राफ का मिलान करने के बाद परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति दी जाएगी। बता दें कि परीक्षा केंद्रों पर जैमर लगाए गए हैं और साथ ही कंट्रोल रूम से आयोग के द्वारा भी सेंटर की हलचल पर नजर रखी जाएगी। परीक्षार्थी परीक्षा केंद्र में किसी भी तरह की इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण, व्हाइटनर, इरेजर और ब्लेड जैसी चीजें लेकर नहीं जाएंगे। मुख्यमंत्री भिक्षावृत्ति निवारण योजना के तहत ऐसे करें मदद। बिहार सरकार की ओर से शुरू की गई मुख्यमंत्री भिक्षावृत्ति निवारण योजना राज्य सरकार की महत्वाकांक्षी योजना है। बता दें कि इस योजना का उद्देश्य बिहार को भिक्षावृत्ति मुक्त कराना है। इस योजना के तहत भिक्षुकों के जीवन बदलने, आत्मनिर्भर बनाने, कौशल प्रशिक्षण और बुजुर्ग व अशक्त भिक्षुकों के लिए आश्रय की व्यवस्था की जाती है। ऐसे में अगर आप भी उन लोगों में हैं जो ऐसे लोगों की मदद करने के लिए भीख देते हैं तो आप भीख देने के बजाय भिक्षावृत्ति कोष में दान दीजिए। दान के लिए एसबीआई एसी नंबर तीन पाँच तीन तीन सात दो शून्य दो शून्य चार दो है। वहीं इन सब के अलावा इस योजना के तहत सरकार की ओर से स्वरोजगार करने में मदद, रोजगार के लिए कौशल प्रशिक्षण और नियोजन, स्वावलंबन कार्यक्रम तहत दस हजार आर्थिक मदद और सेल्फ हेल्प ग्रुप से जोड़कर उत्पादन एवं वितरण की व्यवस्था की जाती है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए हेल्पलाइन नंबर एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छह दो छह दो पर संपर्क किया जा सकता है। सरकारी स्कूलों में फेल होने वाले बच्चों को मिलेगी दो महीने की विशेष कक्षा। बिहार के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले वैसे बच्चे जो परीक्षा में फेल हो जाते हैं, उनको लेकर बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा यह निर्देश दिया गया है कि कक्षा पाँच, आठ, नौ और ग्यारह में पढ़ने वाले ऐसे बच्चों के लिए दो महीने की विशेष कक्षा आयोजित की जाएगी। बता दें कि विभाग की ओर से यह फैसला इन बच्चों की स्थिति को सुधारने के लिए लिया गया है। ऐसे में ये बच्चे परीक्षा में पास हो सके, इसके लिए शिक्षकों को भी मेहनत करने की जरूरत होगी। विभाग के द्वारा दिए गए निर्देश के अनुसार कक्षा लेने के बाद इन बच्चों का साप्ताहिक टेस्ट भी लिया जाएगा। मालूम हो कि कक्षा एक, दो, तीन, चार, छह व सात के सभी बच्चों को पास नहीं किया जाएगा, जबकि इनकी परीक्षा के दौरान अनेक कक्षाएं नहीं ली जाएंगी। बता दें कि साप्ताहिक परीक्षा के माध्यम से यह जांच की जाएगी कि इन बच्चों को पढ़ाई से कितना फायदा मिला है। वहीं साप्ताहिक परीक्षा में चयनित सभी बच्चों को परीक्षा देना अनिवार्य होगा। बिहार सरकार ने कई अधिकारियों को दिया प्रमोशन तो कई को डिमोशन। बीते दिन बिहार सरकार के द्वारा राज्य के कई अधिकारियों को प्रमोशन दिया गया तो वहीं कई अधिकारियों को डिमोशन भी दिया गया। बता दें कि गृह विभाग की तरफ से अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि बिहार पुलिस सेवा के पांच अधिकारियों को अपर पुलिस अधीक्षक के रूप में प्रोन्नति दी गई है, जिनमें कृष्ण कुमार सिंह, आलोक रंजन कुमार, इंद्र प्रकाश, पंकज कुमार और नरुल हक के नाम शामिल है। वहीं राजन सिन्हा को डिमोट कर पुलिस अधीक्षक बना दिया गया है। वहीं दूसरी ओर सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि बिहार प्रशासनिक सेवा आईएएस में प्रोन्नत छब्बीस अधिकारियों को अपर सचिव में प्रोन्नति दे दी गई है। ऐसे में इन लिस्ट में जिन छब्बीस अधिकारियों को अपर सचिव में प्रोन्नति दी गई है उनमें अमरिंद्र कुमार, विजय कुमार सिंह, पंकज कुमार, एस एम कैसर सुल्तान, मिथिलेश कुमार साहू, सुमन कुमार, आशुतोष कुमार वर्मा, दुर्गानंद झा, रामशंकर, विनय कुमार, प्रवीण कुमार गुप्ता, रमेश कुमार झा, गजेंद्र कुमार झा, राजेश चौधरी, यशस्पति मिश्र, सर्वनारायण यादव, कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव, दिनेश कुमार राय, वीरेंद्र प्रसाद, अरुण कुमार ठाकुर, मोहम्मद नैयर इकबाल, नवल किशोर, रविभूषण, कपिलेश्वर मंडल, मिनेंद्र कुमार और राकेश कुमार के नाम शामिल है। इसके अलावा सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा जारी की गई अधिसूचना में जिन अधिकारियों को डिमोशन मिला है उनमें कंचन कपूर, शिव कुमार पंडित और वीरेंद्र कुमार के नाम शामिल हैं। फेसबुक के माध्यम से होने वाले फ्रॉड से बचे ऐसे बिहार सरकार के सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के द्वारा आईपीआरडी बिहार के तहत पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि हम किस तरह फेसबुक के माध्यम से होने वाले फ्रॉड से बच सकते हैं। बता दें कि जारी किए गए पोस्ट के अनुसार खुद को फेसबुक के माध्यम से होने वाले फ्रॉड से बचाने के लिए कभी भी किसी से अपना पासवर्ड साझा न करें। फेसबुक पर किसी भी तरह की जानकारी साझा करने से पहले सोचें, अपनी गोपनीयता सेटिंग्स की समय समय पर समीक्षा करें, केवल उनका फ्रेंड रिक्वेस्ट स्वीकार करें जिन्हें आप व्यक्तिगत रूप से जानते हो। जो जानकारी संदिग्ध लगे उनकी रिपोर्ट करें। इसके साथ ही इस बात का भी ध्यान रखें कि अगर आप कोई नकली प्रोफाइल या पेज देखते हैं जो आपके या आपके किसी परिचित और किसी सार्वजनिक व्यक्ति, उदाहरण के लिए सेलिब्रिटी, राजनेता होने का दिखावा कर रहा है, तब आप उस नकली प्रोफाइल की रिपोर्ट कर सकते हैं।
बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे राम दुलारी सिन्हा के बारे में। राम दुलारी सिन्हा स्वतंत्रता सेनानी, पूर्व केंद्रीय मंत्री एवं राज्यपाल। वो बिहार से राज्यपाल नियुक्त होने वाली प्रथम महिला रही तथा भारतवर्ष में चंद उन महिलाओं में से हैं जिनकी केरल के राज्यपाल पद पर नियुक्ति हुई। वे इस पद पर 23 फरवरी 1988 से 12 फरवरी 1990 तक रही। बता दें कि राम दुलारी सिन्हा पहली बार उन्नीस सौ बावन में बिहार विधानसभा की सदस्य बनी। उन्नीस सौ बासठ में पहली बार patna लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से सांसद बनी। उन्नीस सौ उनहत्तर में बिहार विधानसभा की सदस्य बनी। उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर तक बिहार सरकार में राज्य कैबिनेट मंत्री रही। उन्नीस सौ अस्सी sheohar लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से सांसद, उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ चौरासी केंद्रीय राज्य मंत्री, उन्नीस सौ चौरासी sheohar लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से सांसद, उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ अट्ठासी केंद्रीय गृह राज्य मंत्री और उन्नीस सौ अट्ठासी से उन्नीस सौ नब्बे केरल की राज्यपाल रहीं। पार्ट टाइम जॉब धोखाधड़ी में शामिल सौ वेबसाइट हुए ब्लॉक। केंद्र सरकार की गृह मंत्रालय के भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र विंग के द्वारा अपने national cyber crime threat analytics unit के माध्यम से संगठित निवेश और पार्ट टाइम जॉब धोखाधड़ी में कथित संलिप्तता के लिए विदेशी अभिनेताओं द्वारा संचालित सौ वेबसाइटों को इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा ब्लॉक कर दिया गया है। इस बारे में गृह मंत्रालय के द्वारा एक बयान में कहा गया कि सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम दो हज़ार के तहत अपनी शक्ति का उपयोग करते हुए इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा इन वेबसाइटों को ब्लॉक कर दिया गया है। इस संबंध में उन्नीस सौ तीस हेल्पलाइन और एनसीआरपी के माध्यम से कई शिकायतें प्राप्त हुई थी और ये अपराध नागरिकों के लिए एक महत्वपूर्ण खतरा पैदा कर रहे थे और इसमें डेटा सुरक्षा संबंधी चिंताएं भी शामिल थी। आरा के बैंक से लाखों की लूट, अपराधियों की तलाश जारी। बीते दिन बुधवार को बिहार के आरा के नवादा थाना क्षेत्र में मौजूद एक्सिस बैंक से हथियारबंद अपराधियों के द्वारा 16 लाख रुपए की लूट कर ली गई। हालांकि जैसे ही इस बात की सूचना पुलिस को मिली, मौके पर पहुंची पुलिस के द्वारा बैंक को चारों तरफ से घेर लिया गया, लेकिन इसके बावजूद भी अपराधी भागने में सफल रहे। ऐसे में फिलहाल इनकी खोज जारी है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार बैंक में अपराधियों के प्रवेश के दौरान कर्मचारी अंदर मौजूद थे, जबकि बैंक मैनेजर बाहर ही थे। वहीं पुलिस को ऐसी आशंका है कि अपराधी आसपास ही हैं, इसलिए शहर के चारों तरफ से सील कर दिया गया है और अपराधियों की खोज जारी है। इसके अलावा जब पुलिस के द्वारा फुटेज चेक किया गया तो उसमें देखा गया कि अपराधी बैंक कर्मियों को एक रूम में बंद करते हुए 16 लाख रुपए लेकर फरार हो जाते हैं। बिहार इंटर स्तरीय परीक्षा के लिए आवेदन की अंतिम तिथि नजदीक। अगर आप भी उन लोगों में हैं जो बिहार इंटर स्तरीय परीक्षा के लिए अपना आवेदन करना चाहते हैं लेकिन अब तक आवेदन नहीं कर पाए हैं, तो आपके पास इसके लिए आवेदन करने के लिए बस कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं। बता दें कि इस परीक्षा में शामिल होने के लिए रजिस्ट्रेशन करने और शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि नौ दिसंबर दो हज़ार तेईस तक निर्धारित की गई है। ऐसे में अभ्यर्थी नौ दिसंबर तक आधिकारिक website B S S C dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर अपना ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए अभ्यर्थी को मान्यता प्राप्त बोर्ड संस्थान से बारहवीं उत्तीर्ण करने के साथ ही अन्य पात्रता हासिल किया होना चाहिए। बता दें कि इस परीक्षा के माध्यम से कुल बारह हजार एक सौ निन्यानवे पदों को भरा जाएगा। वहीं से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए नोटिफिकेशन को एक बार जरूर देख लें। बिहार में लगातार बदल रहा मौसम। बिहार में मौसम लगातार बदल रहा है। ज्यादातर इलाकों में सुबह में हल्का कोहरा छाया रहा। वहीं बदलते मौसम को देखते हुए आने वाले 48 घंटों में ठंड और बढ़ने का अनुमान है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले दो दिनों के दौरान आप न्यूनतम तापमान में धीरे धीरे दो से तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट महसूस करेंगे। वहीं मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार अगले चौबीस घंटों के दौरान patna सहित पंद्रह जिलों में हल्की वर्षा की संभावना है। वहीं शेष भागों में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। सुबह के समय अधिसंख्य स्थानों पर कोहरे का प्रभाव बना रहेगा। बता दें गुरुवार को न्यूनतम तापमान में मामूली बदलाव होने की संभावना है। वहीं आठ और नौ दिसंबर को न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री गिरावट आ सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक आज राजधानी patna समेत kaimur, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, अरवल, गया, nalanda, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय, लखीसराय समेत अन्य जिलों में बारिश हो सकती है। बिहार राज्य एड्स नियंत्रण समिति द्वारा दी गई आईसीटीसी में उपलब्ध सेवाओं की जानकारी। बिहार राज्य एड्स नियंत्रण समिति द्वारा आईपीआरडी बिहार के तहत पोस्ट शेयर कर integrated counselling and testing centre यानी कि आईसीटीसी में उपलब्ध सेवाओं की जानकारी दी गई है, जिसके तहत सभी व्यक्तियों को गोपनीय वातावरण में निःशुल्क एचआईवी एवं एड्स संबंधी परामर्श एवं जांच की सुविधा उपलब्ध करवाई जाती है। इसके साथ ही निःशुल्क कॉन्डोम वितरण एवं उपयोग को बढ़ावा देना, संक्रमित व्यक्तियों के लिए एआरटी एवं अन्य देखभाल हेतु रेफरल सेवा, एचआईवी संक्रमित गर्भवती महिलाओं को यथाशीघ्र आजीवन एआरवी दवा एवं नवजात शिशुओं को निःशुल्क छह या बारह सप्ताह नेवीरापीन की दवा उपलब्ध करवाई जाती है। इसके तहत सभी सरकारी अस्पतालों में एचआईवी की जांच गुप्त और मुफ्त की जाती है और साथ ही टीबी की जांच भी मुफ्त की जाती है। एचआईवी एवं एड्स से संबंधित जानकारी के लिए एक शून्य नौ सात पर संपर्क कर सकते हैं। तीन लाख की अवैध शराब समेत दो तस्कर गिरफ्तार। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की टीम की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही। इसी कड़ी में बुद्धा कॉलोनी थाने की पुलिस के द्वारा बड़ी कार्रवाई करते हुए वाहन चेकिंग के दौरान गंगा पाथवे पर एक पिकअप से चार सौ अंठानवे दशमलव दो छह लीटर अंग्रेजी शराब बरामद की गई और साथ ही दो तस्कर को भी गिरफ्तार किया गया है। बता दें कि बरामद शराब की कीमत तीन लाख रुपए बताई जा रही है। पुलिस की पूछताछ में तस्करों के द्वारा यह खुलासा किया गया है कि यह शराब यूपी के देवरिया से लाई जा रही थी, जिसकी डिलीवरी patna सिटी में की जानी थी और इस शराब तस्करी के काम को पूरा करने के लिए पंद्रह हजार रुपए में गाड़ी को भाड़े पर लिया गया था। बता दें कि इस बात की जानकारी थाना अध्यक्ष पिंकी प्रसाद के द्वारा दी गई है।
राबड़ी देवी जिस स्कूल में पढ़ी वहां की प्रिंसिपल की विदाई में रोई लड़कियां। बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी गोपालगंज के सेलार कला में स्थापित जिस विद्यालय में पढ़ी थी उस स्कूल में वहां की प्रिंसिपल की विदाई के दौरान लड़कियां रोने लगी। दरअसल Rabri Devi girls plus two विद्यालय में प्रभारी प्रधानाध्यापक धनंजय कुमार मधुप का नियुक्ति दूसरे विद्यालय में हो गया है। ऐसे में उन्हें विदाई देने के दौरान छात्राएं फूट फूट कर रोने लगी और उन्हें जाने से रोकने लगी। ऐसे में वहां का माहौल गमगीन हो गया। मालूम हो कि छात्राएं ऐसे रोने लगी कि बारह छात्राएं बेहोश तक हो गई। ऐसे में इन छात्राओं को शिक्षकों की मदद से स्थानीय अस्पताल में पहुंचाया गया, जहां से इलाज के बाद उन्हें घर भेज दिया गया। बता दें कि धनंजय कुमार मधुप गणित विषय के शिक्षक थे। बीजेपी आज करेगी Ambedkar Samagam. लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों की ओर से मतदाताओं को रिझाने की तैयारी की जा रही है। इसी कड़ी में बीते दिनों जहां जेडीयू की ओर से भीम संसद का आयोजन किया गया था, वहीं आज यानी कि 7 दिसंबर को बीजेपी के द्वारा Ambedkar Samagam का आयोजन किया जाने वाला है। इस बारे में बीजेपी के प्रवक्ता योगेंद्र पासवान के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि बीजेपी भीमराव अंबेडकर के महापरिनिर्वाण दिवस को लेकर बिहार की राजधानी patna में Ambedkar Samagam का आयोजन कर रही है। इसमें सही अर्थों में वैसे लोग ही शामिल होंगे जो भीमराव अंबेडकर के अनुयायी होंगे। मालूम हो कि जेडीयू एक बार फिर से 24 जनवरी को जननायक कर्पूरी ठाकुर की सौवीं जयंती पर अति पिछड़ा समाज के लोगों को एकजुट करने की कोशिश करेगी। एक साल की सजा होने पर शिवानंद तिवारी ने तोड़ी अपनी चुप्पी। बीते मंगलवार को राजद नेता शिवानंद तिवारी को मानहानि मामले में एक साल की सजा और दस हजार रुपए का जुर्माना भरने को कहा गया था। वहीं अब इस मामले पर बीते दिन शिवानंद तिवारी के द्वारा अपनी चुप्पी तोड़ी गई है। उन्होंने कहा कि कल अदालत ने अवमानना के मामले में मुझे एक वर्ष की सजा दी है। यह अदालती मामला है। अदालत ने अपील करने के लिए मुझे तीस दिन का समय दिया गया है। हमारे विद्वान अधिवक्ता मामले को देख रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं इसको राजनीतिक मामला नहीं बनाना चाहता हूँ। लोकसभा का चुनाव हमारे सर पर है, हमारे लिए अभी वही एकमात्र चुनौती है। उन्होंने कहा कि अब बिहार है, भाजपा कभी यहां अपने दम पर बहुमत हासिल नहीं कर पाई है। यहां तीन खेमा है, दो खेमा मिलकर बहुमत बनाता है। यह पहले से ही दोनों खेमा एक साथ भाजपा का लगाम पकड़ने के लिए तैयार है। दो हज़ार चौदह में मोदी जी ने देश की जनता को, विशेष रूप से देश के युवाओं और किसानों को क्या गारंटी दी थी, उसका क्या हुआ। टी ट्वेंटी रैंकिंग में चमके भारतीय प्लेयर्स। आईसीसी के द्वारा भारत ऑस्ट्रेलिया टी ट्वेंटी सीरीज के बाद टी ट्वेंटी रैंकिंग जारी कर दी गई है, जिसमें भारतीय खिलाड़ी काफी चमकते नजर आ रहे हैं। बता दें कि इस टी ट्वेंटी रैंकिंग में गेंदबाजी में सबसे पहले नंबर पर दाएं हाथ के भारतीय लेग स्पिनर रवि बिश्नोई के नाम शामिल है। वहीं इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर राशिद खान और तीसरे नंबर पर संयुक्त रूप से आदिल राशिद और वानिंदु हरंगा है। इसके अलावा इस लिस्ट में पांचवें स्थान पर महीश तीक्षणा है। वहीं टी ट्वेंटी में बल्लेबाजों की रैंकिंग में सबसे पहले स्थान पर आठ सौ पचपन रेटिंग के साथ सूर्य कुमार यादव मौजूद है। इसके अलावा इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर सात सौ सत्तासी रेटिंग के साथ पाकिस्तान के मोहम्मद रिजवान है। वहीं ऋतुराज गायकवाड़ एक स्थान खिसककर सातवें पायदान पर पहुंच गए हैं। युवा बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल सोलह स्थान छलांग लगाकर उन्नीसवें स्थान पर आ गए हैं। इसके साथ ही टी ट्वेंटी ऑलराउंडर्स की रैंकिंग में शाकिब अल हसन पहले स्थान पर है, दूसरे स्थान पर मोहम्मद नबी है और तीसरे स्थान पर हार्दिक पांड्या बने हुए हैं। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। भाप से चलने वाला पहला जहाज एंटरप्राइज 1825 में कोलकाता पहुंचा। देश में अठारह सौ छप्पन में पहली बार आधिकारिक रूप से हिंदू विधवा का विवाह कराया गया। भारत ने उन्नीस सौ पंचानवे में संचार उपग्रह इनसेट दो सी का प्रक्षेपण किया। रमन सिंह दो हज़ार तीन में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री पद पर आसीन हुए। हरियाणा के मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने दो हज़ार आठ में चंद्रमोहन को मुख्यमंत्री पद से बर्खास्त किया। भारतीय गोल्फर जीव मिल्खा सिंह ने दो हज़ार आठ में जापान टूर का खिताब जीता। भारतीय क्रांतिकारी जतेंद्र नाथ मुखर्जी का जन्म अठारह सौ उन्यासी में हुआ। आधुनिक भारतीय संस्कृति और समाजशास्त्र के विख्यात विद्वान राधा कमल मुखर्जी का जन्म अठारह सौ नवासी में हुआ। अठारहवीं शताब्दी के मध्य एक वीर योद्धा हैदर अली का निधन सत्रह सौ बेरासी में हुआ। भारत के पांचवें राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद की पत्नी बेगम आबिदा अहमद का निधन दो हज़ार तीन में हुआ। भारतीय अभिनेता, हास्य कलाकार, राजनीतिक व्यंग्यकार, नाटककार, फिल्म निर्देशक और अधिवक्ता चो रामस्वामी का निधन दो हज़ार सोलह में हुआ। आज के दिन को सशस्त्र सेना झंडा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एसएम हेडलाइंस नामक यूट्यूब चैनल के वीडियो में दावा किया गया है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में गड़बड़ी की वजह से चुनाव आयोग पर भड़के मुख्य न्यायाधीश अब राजस्थान एवं मध्य प्रदेश में दोबारा चुनाव होंगे। पीआईबी ने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह वीडियो फर्जी है, ऐसे फर्जी वीडियो को साझा न करें। इंस्टाग्राम से कनेक्ट होगा WhatsApp. Multiple social media platform की ओनर कंपनी मेटा अपने सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को आपस में कनेक्ट करने की तैयारी कर रही है। बता दें कि बहुत जल्द ही इंस्टाग्राम से व्हाट्सएप भी कनेक्ट किया जाएगा। डब्ल्यू ए बीटा इन्फो की रिपोर्ट के मुताबिक कंपनी ने गूगल प्ले बीटा प्रोग्राम के जरिए नया अपडेट रोल आउट किया है। अपडेट से पता चलता है कि कंपनी एक वैकल्पिक सुविधा विकसित कर रही है जो एंड्रॉइड यूजर्स को इंस्टाग्राम पर अपने स्टेटस अपडेट शेयर करने की परमिशन देगा। रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया है कि यह सुविधा ऐप के आगामी अपडेट के साथ उपलब्ध होगी। व्हाट्सएप पहले ही यूजर्स को फेसबुक स्टोरी पर अपने स्टेटस अपडेट को ऑटोमेटिक शेयर करने की सुविधा प्रदान करता है, जिसमें आप इसे ऑप्शन के तौर पर सिलेक्ट कर सकते हैं। यह सुविधा विभिन्न ऐप्स पर किसी के स्टेटस को अपडेट करने की प्रक्रिया को सरल बनाएगी और यूजर्स को उस समय समय पर बचाने में मदद करेगी जब वे फेसबुक और व्हाट्सएप दोनों पर एक ही कंटेंट शेयर करना चाहते हैं।
लगातार तीसरे दिन रिकॉर्ड हाई पर बंद हुआ सेंसेक्स निफ्टी। बीते तीन दिनों से कारोबारी सत्र में भारतीय शेयर बाजार में तेजी देखने को मिल रही है। बीते दिन भी सेंसेक्स और निफ्टी रिकॉर्ड हाई पर बंद हुआ। मालूम हो कि बीते दिन यानी कि कारोबारी सत्र के तीसरे दिन कारोबार खत्म होने पर सेंसेक्स तीन सौ संतावन दशमलव पाँच नौ अंक यानी शून्य दशमलव पाँच दो फीसदी की बढ़त के साथ उनहत्तर हजार छह सौ तिरपन दशमलव सात तीन के स्तर पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी बिरासी दशमलव छह शून्य अंक यानी शून्य दशमलव चार शून्य फीसदी की बढ़त के साथ बीस हजार नौ सौ सैंतीस दशमलव सात शून्य के स्तर पर बंद हुआ। बता दें कि बीते दिन जो टॉप शेयर तेजी के साथ बंद हुए उनमें विप्रो दो दशमलव सात शून्य फीसदी, आईटीसी दो दशमलव तीन छह फीसदी, नेस्ले एक दशमलव चार चार फीसदी, टीसीएस एक दशमलव चार शून्य फीसदी, लार्सन एक दशमलव तीन पाँच फीसदी, रिलायंस एक दशमलव दो पाँच फीसदी की तेजी के साथ बंद हुए। तो वहीं जो शेयर गिरावट के साथ बंद हुए उनमें एनटीपीसी एक दशमलव पाँच छह फीसदी, अल्ट्राटेक सीमेंट एक दशमलव तीन छह फीसदी, आईसीआईसीआई बैंक एक दशमलव शून्य छह फीसदी के साथ शामिल हैं। जाने आयुष्मान कार्ड बनवाने से जुड़े नियम। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जरूरतमंदों के मुफ्त इलाज के लिए महत्वाकांक्षी स्वास्थ्य बीमा योजना आयुष्मान भव की शुरुआत की गई है, जिसके तीसरे चरण की शुरुआत हो चुकी है। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो इस कार्ड को बनवाना चाहते हैं तो यह जानना आपके लिए जरूरी है कि आयुष्मान कार्ड गरीबी रेखा से ऊपर वाले लोगों का बन सकता है। हालांकि केंद्र सरकार की इस योजना में कुछ संशोधन किया गया है, जिसके तहत अब मिडिल क्लास के लोगों का भी योजना का लाभ मिल सकता है। दरअसल अब इस योजना को मिडिल मैन तक पहुंचाने की काम की जा रही है। मालूम हो कि आयुष्मान कार्ड नहीं बन पाने और किसी दिक्कत की स्थिति में और राज्य स्तरीय दो हेल्पलाइन भी मदद के लिए उपलब्ध है। ऐसे में कोई भी व्यक्ति मदद के लिए हेल्पलाइन नंबर एक आठ शून्य शून्य एक आठ शून्य शून्य चार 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 पर कॉल कर संपर्क कर सकते हैं। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपा करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, किस शहर में भारत की सबसे बड़ी सर्कुलर रेलवे का निर्माण किया जाएगा? Option A Chennai, option B Noida, option C Delhi, option D Bengaluru. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी बेंगलुरु। अगला सवाल, बीसीसीआई ने भारतीय टीम के हेड कोच के रूप में किसका कार्यकाल फिर से बढ़ा दिया है? Option A Virender Sehwag, option B Sachin Tendulkar, option C Kapil Dev, option D Rahul Dravid. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी राहुल द्रविड़। अगला सवाल, बिहार के किस क्षेत्र में अधिकतम औसत आर्द्रता का अनुभव होता है? Option A muzaffarpur, option B Munger, option C Patna, option D Bhagalpur.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी भागलपुर। अगला सवाल, आर्यभट्ट का संबंध निम्नलिखित में किस नगर से रहा? Option A Pataliputra, option B Bhagalpur, option C nalanda, option D Gaya. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पाटलिपुत्र। अगला सवाल, बिहार के किस स्थान पर जून पंद्रह में हुमायूं और शेरशाह सूरी का युद्ध हुआ था? Option A Buxar, option B Champaran, option C Chausa, option D muzaffarpur. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी चौसा। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश सिसदेव, बिट्टू घंघौली, राजकिशोर महतो, विवेक मिश्रा, नितेश कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, गोलू कुमार राय, गुनर शर्मा, रंजीत मिश्रा, राम कुमार गुप्ता, रवि कुमार राज, मंटू कुमार, मोहम्मद फुरकान, राजीव कुमार, शोभानंद ठाकुर। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप कभी किसी तरह की ठगी का शिकार हुए हैं या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।